फार्मा कंपिटिशन एक्जाम की तयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ राम प्रकास परजापत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल फार्मा कंपिटिशन फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम वीटामिन टॉपिक का क्विक रिविजन करने जा रहे हैं वीडियो को अंतक पूरा देखें जिसे कि नई एनर्जी प्रोवाइड करता है तो वीडियो को लाइक करना ना बुलें वे गॉल्डन कुष्टिंग का अंस्वर कमेंट बॉक्स में आविश्य दें तो चलिए यहां से आज कुछ नया सीखते हैं फ्रेंड सबसे पहले हम बात करें विटामीन की डेफिनेशन की तो थीज आ नेचुरली अकरिंग और्गनिक सब्स्तांस विच आ डिक्वाइड इन माइनुट अमाउंट्स तो मैंटेन नॉर्मल हेल्थ अव्गनिजम required to be supplied in food as they cannot be synthesized by the organism अगर हम इंको क्लासीफाई करें तो जनरली टू ठास्स में इसको क्लासीफाई कर सकते हैं इसी तरीके से नेक्ट देखते हैं water soluble vitamins जिनके example रहेंगे vitamin B and vitamin C अब हम देखते हैं fat soluble vitamins के बारे में fat soluble vitamins को देखें तो vitamin A जिसका scientific name है retinol और इसके अंदर beta ionon ring पाई जाती है इसकी deficiency से night blindness, netalopia, zerothalmia या फिर bitote spot हो सकता है इसी तरिके से vitamin D की बात करें तो इसका scientific name होता है calciferol और इसके अंदर steroidal ring पाई जाती है और इसकी deficiency से rickettsia disease हो सकती है next देखते हैं vitamin E इसका scientific name होता है tocoferol और इसके अंदर chrome and ring system पाई जाता है इसकी deficiency से yellowish discoloration of enamel and brownish discoloration of adipose tissue हो सकता है and last vitamin K जिसका दूसरा नाम है phytonodion और उसके अंदर पाई जाता है napta qunone ring friends इसकी deficiency से hemorrhage हो सकता है क्योंकि vitamin K is required for clotting factor second, seventh, ninth and ten तो friends किसी भी competition exam की बात करें तो वहाँ पे एक ना एक question vitamins is related हमेशा हता है या तो फिर उसमें उसका scientific name पूचा जाता है या फिर ring system पूचा जाता है या फिर उनसे होने वाली deficiency disease तो आप इनको अच्छे से learn कर सकते हैं और friends अगर आप vitamin A, B, E, C इनके वीडियोस को देखना चाहते हैं तो उपर आई बटन में आरे link पर click करें जिससे की video कंत में आप इनको भी open करके देख सकें या वीडियो के description में दिये गए link को open करके देखें तो friends अब हम बात करते हैं water soluble vitamins के बारे में friends water soluble vitamins की बात करें तो इसके अंदर जो category रहेगी वो रहेगी vitamin B और vitamin C की तो सबसे पहले हम लेते हैं vitamin B को friends vitamin B में vitamin B1 इसका scientific name होता है ताइमीन और इसके अंदर थायाजोल एंड पिरिमीडीन रिंग सिस्टम पाए जाता है the deficiency disease due to थाइमीन और vitamin B1 इस बेरी बेरी और ये कई बार exam में पूचा गया है इसी तरीके से vitamin B2 का scientific name होता है riboflevin और इसके अंदर iso-aloxazin रिंग पाए जाती है और friends इसकी deficiency से corneal opacity या mouth ulcer होने के chances रहते हैं next देखते हैं vitamin B3 जिसका scientific name है nicene और इसके अंदर जो ring system है वो है pyridine 3 carboxylic acid friends nicene की deficiency इसे pellegral disease होती है इसी तरीके से vitamin B5 जिसको हम pentothenic acid भी बोलते हैं vitamin B6 जिसको हम pyridoxin केते हैं और इसमें pyridine ring पाई जाती है friends the deficiency of pyridoxin leads to peripheral neuropathy and microcytic anemia इसी तरीके से vitamin B7 का नाम है biotin vitamin B9 का नाम है folic acid और इसके अंदर जो nucleus रहता या ring system रहती है वो है teridine ring friends due to deficiency of folic acid और vitamin B9 megaloblastic anemia can occur इसी तरीके से vitamin B12 जिसका दूसरा नाम है sinocobalamin और friends इसी के अंदर cobalt metal भी मौजूद रहती है और ये corin ring system के अंदर present रहती है जो कई बार exam में उचा गया है और इसकी deficiency से megaloblastic anemia होता है and last vitamin C जिसका scientific name है ascorbic acid ये similar to hexosucar होती है और इसकी deficiency से इसकर भी होने के chances रहते है friends अब हम बात करते है कुछ ऐसे important points की जो इनके अलावा भी कई बार exam में पूछे गए है तो सबसे पहले देखते है vitamin A it is mainly present in carrot and destroyed by sunlight and oxidation vitamin D it has anti-tittany and anti-requetic factor deficiency of vitamin D cause rickets in children and osteomalacia in adults ये कई बार exam में पुछा गया है आप इस पर focus रखेंगे vitamin B1 cause beriberi disease friends dry beriberi leads to peripheral neuropathy while wet beriberi leads to heart failure इसी तरह के से vitamin B3 or niacin is also called pellagra preventing factor friends vitamin B7 or biotin is mainly present in honey and work as co-enzyme in carbon dioxide fixation next देखते है vitamin B12 it is also called anti-pernicious factor and last pentothenic acid is also known as filtrate factor and is a component of co-enzyme A तो friends अब वक्त आ गया है आज के golden question का the golden question of this video is beriberi is due to the deficiency of option A thiamine option B riboflavin option C nicene and option B pyridoxin तो friends इसकांस और comment box में आवश्य लिखें अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें तता साथ ही साथ बेल आइकन दबा दें जिसे आने वारे सभी वीडियो आपको सही समय पर मिलते रहें मेरा हम प्रकास प्रजाबत आपसे फिर मुलाकात करूंगा एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बेस्ट अप लगको और एक्जामेन थैंक्स